दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं उर्मिलेश। अब ये बात लगभग तय सी हो गई है कि कांग्रेस पार्टी के नए राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीमान अशोक गहलोत ही होंगे। अब कोई अचानक आकस्मिक उलटफेर हो गया तो अलग बात है। हमने दोस्तों पिछले 10 सितंबर को ये बात कही थी, यानी अब से करीब 10-11 दिन पहले, कि अशोक गहलोत क्यों बन सकते हैं और क्यों उन्हीं पर आला कमान कांग्रेस पार्टी का ज़्यादा रिलाई कर रहा है। अशोक गहलोत अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो वह कोचीन पहुंचने वाले हैं। कोचीन मतलब कोच्चि, केरल की एक बहुत महत्वपूर्ण सिटी। क्यों? क्योंकि राहुल गांधी इस समय केरल में हैं, भारत जोड़ो यात्रा में। वहां पर वो राहुल गांधी से अपने नामांकन और राजस्थान में पार्टी नेतृत्व के भविष्य को लेकर विचार विमर्श करना चाहते हैं। शायद उनकी चिंता अपने राज्य के नए मुख्यमंत्री को लेकर ज़्यादा है। वो कांग्रेस अध्यक्ष बन जाएंगे तो राजस्थान का मुख्यमंत्री कौन बनेगा? उनका उत्तराधिकारी उनकी पसंद का न हो तो देश और प्रदेश की सियासत में क्या होगा? पार्टी के 108 विधायकों में जो ज़्यादातर विधायक हैं, मैं समझता हूं कि तकरीबन तकरीबन 80 से अधिक वो गहलोत जी के साथ हैं, इसमें कोई दो राय नहीं, ऐसा माना जा रहा है। अगर अचानक फैक्शनलिज्म यानी गुटबाजी बढ़ गई तो अलग बात है, लेकिन आज की तारीख में उनके पास विधायकों की प्रचंड संख्या है। लेकिन इस बीच में सचिन पायलट, जो Rajesh Pilot जी के, दिवंगत Rajesh Pilot जी के पुत्र हैं, केंद्र में मंत्री भी रह चुके हैं, राहुल गांधी Priyanka गांधी के काफ़ी नज़दीकी माने जाते हैं, लेकिन उनके साथ एक बात है कि उन्होंने और उनके गुट के विधायकों ने 2020 में, आपको याद होगा, बगावत कर दी थी। मुख्यमंत्री बनना चाहते थे सचिन पायलट और उनके तमाम कई विधायक ऐसे थे जो गुड़गांव चले आए, और गुड़गांव में यह भी साबित हुआ कि कैसे जो केंद्र में एक मंत्री थे राजस्थान से और कुछ अन्य भाजपा नेता, उनके साथ कोई न कोई साठगांठ थी, यानी इनडायरेक्टली इनडायरेक्टली उनको सपोर्ट जो दे रहे थे वो भारतीय जनता पार्टी वाले दे रहे थे, ऐसा साबित हुआ या कुछ साक्ष्य मिले। हालांकि सचिन ने बिल्कुल कहा कि नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। बहरहाल बताते हैं कि कुछ मध्यस्थों, मध्यस्थ लोगों के सहयोग से राहुल और प्रियंका गांधी ने सचिन पायलट को समझाया बुझाया। उसमें बताते हैं कि प्रियंका ने काफ़ी महत्वपूर्ण रोल अदा किया और इस तरह सचिन पायलट अपने विधायकों को उन्होंने वापस बुलाने का फैसला किया और फिर अशोक गहलोत की सरकार बच गई। हालांकि अशोक गहलोत ने जबरदस्त प्रबंधन किया और जितने विधायक गुड़गांव गए थे उसमें भी कुछ टूट गए थे। तो अगर वो बगावत उससे सचिन पायलट पीछे नहीं हटते तो भी मेरा मानना है कि बड़ा मुश्किल था अशोक गहलोत सरकार को गिरा पाना सचिन पायलट के लिए। तो सचिन पायलट बहुत पॉपुलर लीडर हैं कांग्रेस के अंदर, लेकिन राजस्थान की जनता में अशोक गहलोत की तरह पॉपुलर वो नहीं माने जा सकते और उनकी पॉपुलैरिटी भी कांग्रेस पार्टी के अंदर अगर देखा जाए तो नौजवान लोगों में है। और दूसरी जो यहाँ का मीडिया है उसमें जो अंग्रेजी का मीडिया है उसमें उनको काफ़ी पसंद किया जाता है, जैसे शशि Shashi Tharoor को पसंद किया जाता है। खासकर जो आप कह सकते हैं कि एक प्रगतिशील विचारों के जो लोग हैं, जो नॉन बीजेपी खेमे के पत्रकार माने जाते हैं, उनमें इन दोनों को बहुत पसंद किया जाता है, Shashi Tharoor और सचिन पायलट। तो सचिन पायलट को बार बार राजस्थान का मुख्यमंत्री बनाने की बात जो एक एक, एक आला कमान का जो एक वायदा रहा है, ऐसा माना जाता है कि अब पता नहीं वायदा किस रूप में रहा है, लेकिन ये कि आपको बनाया जाएगा। तो अब सवाल इस बात का है कि अशोक गहलोत के हटने के बाद क्या वाकई नंबर सचिन पायलट का आ जाएगा? आज सबसे बड़ा प्रश्न ये बना हुआ है। और सचिन उसी वायदे को, कथित वायदे को आला कमान को आज याद दिला रहे हैं। क्या वो वाकई वादा पूरा होगा या बदली राजनीतिक परिस्थिति में सचिन के ज्योतिरादित्य या आरपीएन या Jitin Prasada, जो Jitin Prasada जी के पुत्र कांग्रेस पार्टी के नेता रहे हैं, वो भी बड़े करीबी माने जाते रहे प्रियंका और राहुल के, और अभी वो योगी सरकार में कैबिनेट मंत्री हैं। तो हमारा ये कहना है कि क्या ये पार्टी जोखिम लेगी कि सचिन पायलट अगर ज्योतिरादित्य, आरपीएन सिंह या Jitin Prasada की तरह बगावत कर दें, क्या ये जोखिम लेगी?
क्योंकि मुख्यमंत्री बनने के लिए श्रीमान सचिन पायलट बहुत पहले से इच्छुक हैं। आज कांग्रेस के लिए मैं समझता हूं दोस्तों ये बहुत बड़ा यक्ष प्रश्न है। दोस्तों एक पहलू और समझना पड़ेगा इस पूरे प्रकरण में कि कांग्रेस पार्टी का जो राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव है उसमें अशोक गहलोत के कांग्रेस अध्यक्ष बनने की संभावना क्यों प्रशस्त हो गई है, क्यों ज्यादा बढ़ गई है? एक तो इसलिए बढ़ी है कि राहुल गांधी जिनको तमाम प्रदेश कांग्रेस कमेटियां चाहती हैं कि वही अध्यक्ष बने, पहले भी चाहती थी, लेकिन भारत जोड़ो यात्रा के बाद तो उनकी जो पॉपुलैरिटी है, उनकी जो एक्सेप्टेंस है, वो निश्चित रूप से बढ़ गई है। लेकिन राहुल गांधी, मैं समझता हूं कि उनकी इच्छा है कि वो डायरेक्ट पद पर न रहें, वो एक तरह से संचालक की भूमिका में या एक संयोजक की भूमिका में रहें, फॉर्मल या इनफॉर्मल। मतलब आप सर संघ चालक मत समझ लीजिए जो कांग्रेस बीजेपी में होता है कि भाई आरएसएस का सर संघ चालक, उसकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है बीजेपी को एडवाइस देने में, या एक तरह से बहुत सारे लोग कहते हैं रिमोट से उसको बीजेपी को चलाने में। तो मैं सरसंघ चालक जैसी बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन क्या कांग्रेस में एक नया प्रयोग हो रहा है, होने जा रहा है कि अगर कोई दूसरा व्यक्ति नेहरू गांधी परिवार से बाहर का अगर वो अध्यक्ष बन जाता है तो क्या राहुल गांधी जो सर्वमान्य नेता कांग्रेस पार्टी में आज हैं, क्या वो एक संचालक की भूमिका में हो जाएंगे? क्योंकि ये तो नहीं माना जा सकता है कि नेहरू गांधी परिवार के राहुल गांधी की कांग्रेस में जो एक्सेप्टेंस है उसकी बराबरी कोई और नेता कर पाएगा। तो बहुत दिलचस्प ये बात है। और मजे की बात है कि कांग्रेस पार्टी का दोस्तों जो चुनाव है वो 24 से 30 सितंबर के बीच में नामांकन होना है और 17 अक्टूबर को चुनाव होना है। इसके अलावा जो काउंटिंग है वो 19 अक्टूबर को होगी, 19 अक्टूबर को। इसके लिए अभी 2-3 नाम आए हैं। एक तो गहलोत जी का ही नाम है। गहलोत जी अगर कोच्चि में कोई चमत्कार कर देते हैं और राहुल गांधी को मना लेते हैं कि नहीं नहीं कांग्रेस अध्यक्ष आप ही बनिए, हम आपके लिए कार्यकारी अध्यक्ष रहेंगे या हम नहीं भी रहेंगे लेकिन काम करेंगे पार्टी के लिए, वो अलग बात है। लेकिन इसके चांसेस बहुत कम हो गए हैं, क्योंकि जिस तरह अभी कल मैं सुन रहा था दिग्विजय सिंह को और जयराम रमेश को, जितने कांग्रेस में इस समय भारत जोड़ो यात्रा के प्रमुख ऑर्गेनाइजर्स हैं, उनसे जो मिल रहे संकेत हैं और ऑन रिकॉर्ड, उससे लगता है कि राहुल गांधी शायद कांग्रेस अध्यक्ष बनने के लिए अब सहमत नहीं है और न पहले सहमत थे।
तो ऐसी स्थिति में अशोक गहलोत एक कैंडिडेट के रूप में उभरेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है, अगर कोई नई बात नहीं उभरी तो। और दूसरा, Shashi Tharoor कांग्रेस पार्टी के बहुत ही यूं कहा जाए कि मुखर सांसद और लेखक, बुद्धिजीवी, यूएन में काम कर चुके, यूनाइटेड नेशन में, वह जो केरल से सांसद हैं कांग्रेस पार्टी से, तिरुवनंतपुरम से, वह चुनाव कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष का लड़ना चाहते हैं। वो ऐलान कर चुके हैं। उन्होंने तो एक बार ये भी कहा कि कोई भी लड़ेगा हम जरूर लड़ेंगे, लेकिन अभी कल संकेत मिल रहा है कि अगर राहुल गांधी चुनाव लड़ते हैं कांग्रेस अध्यक्ष का तो शायद वो विड्रॉ कर लेंगे, वो नहीं लड़ेंगे। बहरहाल अब चूंकि चीजें तय हो गई हैं कि कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए राहुल गांधी नहीं लड़ेंगे, तो इसका मतलब कि Shashi Tharoor का लड़ना बिल्कुल अवश्यंभावी है और Shashi Tharoor और गहलोत में मुकाबला होगा, ऐसा माना जा रहा है। बहुत सारे लोग, फिर मैं वही कहूंगा कि एक सेक्शन जो कांग्रेस पार्टी के नज़दीक है, बुद्धिजीवियों का, लिबरल्स का, तरक्की पसंद लोगों का, जिसमें मीडिया के भी कुछ लोग हैं, कुछ कमेंटेटर्स हैं, कुछ कॉलमनिस्ट हैं, वो मान रहे हैं कि Shashi Tharoor बन जाएंगे तो चमत्कार हो जाएगा। लेकिन एक जर्नलिस्ट के तौर पे दोस्तों, जिसने लंबे समय तक राजनीतिक रिपोर्टिंग की है और राजनीतिक मसलों को कवर किया है, मेरा ये मानना है कि Shashi Tharoor कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में बिल्कुल अनुपयुक्त होंगे इतने बड़े विशाल देश में। एक तो उनको विद्वान होने के बावजूद, पढ़े लिखे होने के बावजूद, बुद्धिजीवी होने के बावजूद उनको जो राजनीति की जटिलताएं हैं, खासकर नॉर्थ इंडिया की, वो बिल्कुल उनसे वाकिफ़ नहीं है ठीक से। दूसरी बात कि अनुभव के मामले में भी वो कांग्रेस पार्टी के अंदर की का जो स्थितियां हैं उनसे बहुत ज़्यादा वाकिफ़ नहीं है। और मैं समझता हूं कि Shashi Tharoor जैसे व्यक्ति का उपयोग कांग्रेस पार्टी को इस रूप में करना चाहिए कि उनको साउथ साउथ इंडिया में, दक्षिण भारत में एक तरह का स्थायी कोऑर्डिनेटर या एक एक तरह का एक तरह का समन्वयक बनाकर रखे, चाहे पार्टी अध्यक्ष अशोक गहलोत बने या कोई और बने, लेकिन Shashi Tharoor का उपयोग साउथ इंडिया में किया जाना चाहिए, क्योंकि पूरे अखिल भारतीय संगठन के लिए कांग्रेस के मैं नहीं समझता कि वो बहुत उपयुक्त उपयुक्त व्यक्ति होंगे। और यही स्थिति कांग्रेस कमेटी के जो डेलीगेट्स हैं, जो कांग्रेस अध्यक्ष का चुनाव लड़ेंगे, ज़्यादातर की ओपिनियन यही है। मैंने कम से कम पाँच छः राज्यों के लोगों से पूछा फ़ोन करके कि Shashi Tharoor के बारे में उनकी क्या राय है, वो लोग बहुत अच्छा बोलते हैं, अंग्रेजी में बोलते हैं, समझदार हैं, लेकिन वो कांग्रेस प्रेसिडेंट के लिए आज के ज़माने में खासकर भारतीय जनता पार्टी में प्रधानमंत्री मोदी जो प्रधानमंत्री आज हैं, उनके सामने उनकी उनकी जो आ, उनकी जो स्थिति है वो कांग्रेस के लिए बहुत फ़ायदेमंद नहीं हो पाएगी अध्यक्ष के रूप में। अशोक गहलोत के बारे में लोगों का कहना है कि वो बेहतर साबित होंगे और उसके सामाजिक कारण है, उसके राजनीतिक कारण भी हैं। तो देखना है दोस्तों क्या होता है, बहुत जल्दी बहुत जल्दी इन चीज़ों के बारे में फैसला हो जाएगा। लेकिन फिर मैं कहता हूं कि कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव के साथ जुड़ गया है राजस्थान में मुख्यमंत्री पद की लड़ाई भी, कि कौन बनेगा मुख्यमंत्री। और इसके लिए जो नाम वहां लिए जा रहे हैं दोस्तों, उसमें जो प्रमुख नाम हैं उसमें C. P. Joshi साहब हैं, उसमें शांति धारीवाल साहब हैं, उसमें सचिन पायलट साहब हैं, उसमें गोविंद सिंह दोतासरा हैं। और मेरा मानना है कि सचिन पायलट अगर बनते हैं तो निश्चित रूप से गहलोत के हृदय परिवर्तन के बाद ही संभव है। हृदय परिवर्तन इन द सेंस कि वो सहमत हो जाएं उनके नाम पर, अदरवाइज जिसको गहलोत चाहेंगे मुख्यमंत्री वही बनेगा, क्योंकि आज की तारीख में अशोक गहलोत से ज्यादा पॉपुलर कांग्रेस लीडर राजस्थान में दूसरा कोई नहीं है। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।